आज की जो रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होएगी। अगर आप इस तरीके से आप इस रेसिपी को बनाएंगे और ये साथ ही साथ बहुत ज़्यादा हेल्दी भी होती है। तो आज के समय में इस सब्ज़ी को बहुत लोग भूलते जा रहे हैं, ये एक तरीके की औषधि होती है। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाना है।
चलिए बना लेते हैं इस आसान सी रेसिपी को फटाफट से।
आज की सुपर डुपर डिलीशियस और हेल्दी सब्जी का मेन इंग्रेडिएंट है यहाँ पे चठेल, जिसे हमारे यहाँ चठेल कहा जाता है, जिसे कंकोड़ा, कंटोला और इंग्लिश में spiny gourd के नाम से भी जाना जाता है। तो इसको हम सबसे पहले ऊपर से पील कर लेंगे और अच्छे से धो के कट कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे आपको दिखा देती हूँ। यहाँ पे मैंने इस तरीके से छील के और इस छोटे-छोटे साइज़ में इसे पीसेस में मैंने कट कर रखा है। और यहाँ पे मैंने आलू भी ले रखे हैं। तो आलू और ये जो कंटोला, spiny gourd या चठेल, आप जो भी आपके यहाँ इसे जो भी कहा जाता है, तो इस तरीके से आलू और चठेल को मैंने दोनों को एक ही साइज़ में काट रखा है। यहाँ पे मैंने मिर्च ले ली है और यहाँ पे ये हमारी प्याज जो कि मैंने इस तरीके से लंबा लंबा बारीक बारीक काट रखा है। तो इस तरीके से हमने ये सारी सब्जियाँ काट के रख ली है। तो अब हम आगे का प्रोसेस करेंगे। तो सबसे पहले गैस पे एक पैन चढ़ाएंगे और उसमें ऐड करेंगे Musturd oil. तो आप जो भी कुकिंग ऑयल यूज़ करते हो आप उसमें बना सकते हैं, नो इशू। तो यहाँ पे जब Musturd oil अच्छे से गर्म हो जाएगा तो इसमें हम डालेंगे सबसे पहले तेज़पत्ता। तेज़पत्ता डालने के बाद हम इसमें डालेंगे एक सूखी लाल मिर्च, आधा चम्मच के बराबर यहाँ हम डालेंगे जीरा, और जीरा के साथ में हम डालेंगे यहाँ पे मेथी दाना आधा चम्मच के बराबर, और यहाँ पे मैं डालूंगी आधा चम्मच के बराबर ये Musturd seeds है। तो आपके पास ब्लैक वाली हो आप ब्लैक वाली यूज़ कर सकते हैं, मेरे पास येलो वाली थी तो मैंने वो ऐड करी। और फिर साथ में ही जब वो अच्छे से चटकने लग जाए तो यहाँ पे ऐड कर देंगे हम आलू। आलू ऐड करने के बाद हमें मीडियम फ्लेम पे आलू को दो से तीन मिनट तक पकाना है। तो जब इसका हल्का सा पिंक कलर हो जाए ना आलूओं का, तब हम यहाँ पे ऐड कर देंगे प्याज। तो अब प्याज और आलू दोनों साथ में हमें भूजना है। यहाँ पे दोनों गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे भूज के। तो ये प्रोसेस होने में कम से कम तीन से चार मिनट लगेंगे। तो तब तक हम आगे का प्रोसेस कर लेंगे। तो यहाँ पे जो आलू और प्याज, अब प्याज हमारी जलेगी नहीं, प्याज हम पहले ऐड कर देते तो प्याज ज़्यादा जल जाती, तो इसलिए हमने पहले आलू को दो से तीन मिनट तक पका लिया और उसके बाद हमने यहाँ पे प्याज ऐड करी है। तो अब ये गोल्डन ब्राउन हो जाएगी तीन से चार मिनट में। तो आगे का प्रोसेस करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम एक मिक्सी जार लेंगे और मिक्सी जार में यहाँ पे मैं लूँगी धनिया की डंठल।
जो कि धनिया की डंठल का बहुत ज़्यादा टेस्ट सब्जी में आता है। तो यहाँ पे हमने डंठल ले ली है, यहाँ पे हमने कुछ लहसुन के cloves ले लिए हैं और दो से तीन मैंने हरी मिर्च ले ली है। तो क्वांटिटी मैं आपको स्क्रीन पे शो कर दूँगी और डिस्क्रिप्शन में भी आपको मेंशन कर दूँगी, आप आराम से वहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे हम लेंगे साबुत धनिया, जीरा और काली मिर्च। तो यहाँ पे हमने ये सबको ऐड कर दिया है, सारे हमने खड़े मसाले लिए हैं और एक चम्मच यहाँ पे मैंने कश्मीरी लाल मिर्च ली है। अगर आपके पास सूखी वाली लाल मिर्च हो कश्मीरी तो वो आप दो से तीन ऐड कर दीजिएगा। यहाँ पे मेरे पास पाउडर था तो मैंने पाउडर ऐड कर दिया। कलर बहुत अच्छा आता है, इससे तीखी नहीं होती है सब्जी, बट सब्जी जो देखने में लगती है बहुत सुंदर लगती है और टेस्ट भी थोड़ा सा इन्हेंस हो जाता है कश्मीरी लाल मिर्च डालने से। तो यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल के अब मैं इसे बिल्कुल फाइन पेस्ट में पीस लूँगी। तो इस तरीके से हमें मिक्सी जार में लाइक that इस तरीके से हमें पीस लेना है। मैं टेक्सचर दिखा देती हूँ। परफेक्ट। तो ये बिल्कुल हमें ना बिल्कुल पतला सा बारीक सा पीस लेना है, इस तरीके का टेक्सचर हमारा होना चाहिए इस मसाले का। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं तीन से चार मिनट इसको भी हो गए हैं। हमारी प्याज जो है बहुत अच्छे से पक चुकी है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, और आलू भी हमारी बहुत अच्छे से पक चुकी है। दोनों साथ में तीन से चार मिनट में गोल्डन ब्राउन कलर के हो चुके हैं। तो यहाँ पे अब ऐड कर देंगे जो हमने यहाँ पे ये मसाला बनाया था, तो इस मसाले को इसमें ऐड कर देंगे और अच्छे से आलू और प्याज के साथ मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पे अब मसालों को हमें दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पे आलू और प्याज के साथ पकाना है। जब मसाले अच्छे से पक जाएंगे, यहाँ पे देख सकते हैं दो से तीन मिनट हो गए हैं, मसाले अच्छे से पक चुके हैं। तो यहाँ पे ऐड कर देंगे chathail. chathail जो कि एक औषधि है, इसका सेवन ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए। ये गर्मी के समय में, बरसात के समय में मिलती है, बहुत ज़्यादा हेल्दी होती है। ये एक औषधि है। अगर आप देखेंगे, सर्च करेंगे तो ये दवाइयों में भी यूज़ होती है। तो ये एक तरीके से अगर किसी को डायबिटीज़ है या किसी को पथरी है तो अगर वो लोग इसका सेवन करें तो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती है। दो से तीन मिनट तक हम इसे ढक के पकाएंगे मसालों के साथ।
तो यहाँ पे अब दो से तीन मिनट हो चुके हैं। आप यहाँ पे chathail को देख सकते हैं कि मसालों के साथ वो कैसे सॉफ्ट सॉफ्ट दिख रहे हैं। इसका भी कलर थोड़ा सा चेंज हो गया है। तो यहाँ पे अब ऐड कर देंगे हम पानी। तो पानी हमें यहाँ पे एक गिलास के बराबर इसमें यूज़ किया है इतनी सब्जी में। तो ये मतलब हमें जो सब्जी में पानी की क्वांटिटी रखनी है वो उसके बराबर रखनी है सब्जी के। तो यहाँ पे अब हम इसे ढक के पकाएंगे। तो अब इस सब्जी को ज़्यादा बनने में टाइम नहीं लगता है, पाँच से छः मिनट, ज़्यादा से ज़्यादा सात से आठ मिनट आपको बिल्कुल लो फ्लेम पे इसे पकाना है, जिसमें ये जो हमारी chathail है अच्छे से सींच के तैयार हो जाएगी। तो chathail जो है बहुत जल्दी सींच के तैयार हो जाती है, इसे टाइम नहीं लगता है। तो यहाँ पे अब आप देख सकते हैं, मैं एक दिखा देती हूँ आपको कि chathail कितने अच्छे से सींच गया है। मैंने जो इस सब्जी को रखा था तो मैंने यहाँ पे कम से कम सात से आठ मिनट तक लो फ्लेम पे रखा था।
तो यहाँ पे अब हमारी जो सब्ज़ी है बनके तैयार हो चुकी है। तो अब यहाँ पे हमने बहुत सारा अच्छा सा हरा धनिया डाल दिया है। तो हरा धनिया डालने से बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है सब्ज़ी में। तो यहाँ पे अब अच्छे से मिक्स कर दीजिए। तो यहाँ पे हमारी रेसिपी बनके तैयार है और इसको पूड़ी, पराठा, रोटी के साथ आप इंजॉय कीजिए। बच्चे हो या बड़े हो, सबको बहुत पसंद आएगी। जिस तरीके से मैंने इस रेसिपी को आपको, आपके साथ शेयर किया है ना, डेफिनेटली श्योर सबको बहुत पसंद आएगी। बहुत अच्छे टेस्ट के साथ ये सब्ज़ी बनके तैयार होती है और बहुत ज़्यादा हेल्दी भी होती है। तो इंजॉय कीजिए इस रेसिपी को और मेरी रेसिपी अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ like and subscribe कीजिए मेरे चैनल को।
और साथ में ही बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि समय समय पे आपको मेरी रेसिपीज़ की नोटिफिकेशंस मिल जाए और आप ये सिंपल सिंपल रेसिपी आराम से बना सकें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ध्यान रखिएगा। Bye bye.